हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम मोहित अग्रवाल है और मैं mathematics बढ़ाता हूँ आज मैं आपको polynomial chapter से factor theorem बता हूँ देखिए factor theorem क्या होती है factor theorem factor आप सभी जानते हैं मैंने अपनी पहली वीडियो में भी discuss किया था factor को ही एक ऐसा number होता है जो किसी दूसरे number को divide कर दे सब्सक्राइब जैसे 6 है 6 तू को divide होता है यह निकि 2 is a factor of 6 3 है 3 15 को divide कर देता है इसका मतलब 3 is a factor of 15 कोई भी number दूसरे number को divide करें और remainder शुड़ भी 0 remainder अगर 0 आ रहा है तो वो number उसका दूसरे वाले number का factor होता है जैसे 3 यहां पर 15 को divide कर रहा है तो 3 यहां पर 15 को divide करने पर remainder कितना आ रहा है 0 तो 3 15 का क्या है factor clear तो यहां पर आप तो यह हमेंने जो लिये थे भी real numbers थे अब आप यहां पर polynomials की form में देखेंगे in the terms of variables की form में देखेंगे x variable देखेंगे let px be a polynomial हमने माल लिया कोई भी px एक polynomial है जिसकी degree n is greater than 1 जिसकी degree कैसी है 1 से बढ़ी है and let a be any real number और हमने यह माल लिया कोई भी a real number है a माल लिया एक real number माल लिया यह जैसे मैंने अभी आपको discuss किया real number एक लेना पड़ेगा divide करने के लिए तो if पहली condition इसमें two conditions हो सकती है if p a is equal to 0 then x minus a is a factor of px क्या मतलब है इसका p a is equal to 0 मतलब px polynomial आपको दिख रहा है px polynomial इस x की जगे अगर मैं a put कर दूँ जो मैंने यह आपके real number लिया है इस x की जगे मैं a put कर दूँ और वो पूरा का पूरा polynomial 0 हो जाए तो इसका मतलब x minus a is polynomial का क्या होगा factor होगा ठीक दूसरा कैसे पढ़ते है इसी को reverse form में पढ़ते है x minus a अगर factor है polynomial का तो p a should be 0 अगर x minus a factor होगा तो आपका p x sorry p a यानि कि जब हम इस polynomial में a रखेंगे तो वो कितना आएगा 0 ठीक अगर समझ में आगए तो ठीक वरना एक example देखे उससे clear हो जाएगा जैसे मान लिए आपने p x एक polynomial लिया x minus y ठीक है अब आपने एक बात बताईए मुझे आप x की आएसा मैं क्या रखूंगी यह पूरा पूरा polynomial 0 हो जाए मैंने सोचा तो यहां बनाया अगर मैंने यहां x की जगा 1 रख दूंगते कि मैंने बन रख दिया पूरा polynomial में यह एक सके 1 रखा 1 minus 1 is equal to 0 तो यह कितना आगया 0 यह यह बन रखने पर यह पूरा का पूरा polynomial क्या हो रहा है 0 और आपने polynomial चेप्टर में पढ़ा होगा 0s of the polynomial 0s क्या होते है polynomial के polynomial की वो value मतलब polynomial में एक ऐसी value रख दें जिससे पूरा का पूरा polynomial 0 हो जाए उस value form 0 of the polynomial कहते हैं तो यहां पर मैंने क्या रखा x के 1 और रखने पर polynomial कैसा आगया 0 तो 1 इसका क्या हो गया इस polynomial का 0 मैंने यह लिखा है x is equal to 1 is a 0 of this polynomial x is equal to 1 इसका 0 है यह तो 0 की form है अब इसको factor की form में लिखिए तो 1 इदर आके कैसा हो जाएगा minus यह एक्स minus 1 is equal to 0 is the factor of this polynomial यह factor form होती है यह 0 की form होती है यह एक्स minus 1 इसका क्या है factor clear हुआ तो देखिए अब इसे compare करेंगे अब फिर से समझे एक बाद अगर हमने polynomial में x की जगे a रखा और रखने पर पूरा polynomial 0 हो गया जैसे मैंने इसमें रखा है x की जगे 1 रखा और उसे रखने पर पूरा polynomial 0 आ रहा है value 0 आ रही है तो x minus 1 क्या होगा उसका factor जैसे हमने a रखा और ऐसा करने पर polynomial 0 है तो x minus a क्या होगा उसका factor जैसे x minus 1 हो गया ऐसी x minus a is the factor of this polynomial px clear अब इसे reverse में पढ़ते हैं अगर x minus 1 इस polynomial का factor है factor है इसका मतलब इसे यह जो factor है इस polynomial को डिवाइड करने पर remainder should be 0 remainder 0 आना चाहिए अगर यह इसका factor है तो यहां से मैंने x की value निका लिए x की value किती है इक 1 अगर मैं इसको 1 में put करूँआ यहां पर मैंने polynomial में 1 put किया तो वो कितना रहा है 0 अगर मैं इसे factor लेते चला था मैंने इसकी value polynomial में put की 1 तो यह polynomial कितना हो गया 0 वही यह बोल रही है, अब इसे पढ़ते हैं, अगर x-a factor है, polynomial px का, और हमने उसमें a value put की, जैसे यहां से x-1 था, तो one value put की, ऐसे यहां पर x-a factor है, तो a value put की, तो polynomial में जब a put किया, तो अगर polynomial की value 0 आ रही है, तो उसका क्या है, factor, यह उल्टा बोले का, अगर यह factor है, तो उ remainder theorem में जब वह value रखते हैं, तो यहां से क्या निगलता है, हमेशा remainder ली तो आता है, polynomial का, जो कितना रहा है 0, और अगर किसी का remainder 0 आता है, तो वह value जो आपने रखी है, उसे हम क्या कहते है, उसका factor, यह थी factor theorem, ठीक समय में आ गई आपको, तो factor theorem बस यही कहती है, कि किसी polynomial को आ एक example देखते हैं, देखें friends, show that x-3 is a factor of the polynomial, आपको show करना है, आपको एक polynomial दिया है Px, आपको show करना है कि x-3 is का factor होगा, ठीक, अब देखें कि factor होगा, तो अगर वह उसका factor होगा, तो जब मैं उसमें से value पुट करूँगा, तो उसका remainder 0 आना चाहिए, तो वही करेंगे, सब x-3 इसका factor शो करना है, तो x-3 को हम 0 के एक और रखेंगे, ताकि हम x की value निकाल लें या से, 3 आ गई, अब मैं अगर इस 3 को, यानिकी जो इसका 0 है, इस 3 को इस polynomial में रखूँगा, तो यह polynomial का remainder 0 होना चाहिए, आपको ध्यान हो तो remainder theorem से remainder कैसे निकालते थे, उस polynomial में उस value को रखते थे, तो रखिये, x की जगए जो 3 है, इस polynomial में रखिये, 3 रखा है मैंने x है, यहाँ जाँ जाँ 3 आपको दिख रहा है, x जाँ आपको दिख रहा है, उसकी यह 3 रख दीजे, x है 3 का cube, plus 3 square, minus 17, into 3, plus 15, 3 का cube, 27, 3 का square, 9, minus 17, into 3, 51, plus 15, 27 on 9, और 15, add करके 51, minus 15, 0, आ रहा पॉलिनोमियल को exactly divide कर रहा है, तब ही तो remainder 0 आ रहा है, और exactly divide कर रहा है, इसका मनलब x minus 3 is a factor of this polynomial, x minus 3 is a factor of this polynomial, clear, तो ऐसे ही आप किसी का भी factor निकाल सकते हैं, show कर सकते हैं कि इसका factor है या नहीं, आप उस जो भी factor आपको पूछा जाए, या show करवाने के लिए दिया जाए, कि इसका factor निकाल लगिए, वहाँ से x की value निकाल लिए, और उस polynomial में put करके देखिए, अगर remainder 0 आ रहा है, then वो उसका polynomial है, जो भी आपको given मिला है, वो उसका factor है, जो भी आपको given या दिया है, वो उसका factor है, और अगर remainder 0 नहीं आएगा, तो ये इसका factor नहीं होता, clear, तो ये है, आपको factor theorem सिखाई, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो please share, like and subscribe करें, thank you,